समिदान के उच्छ पद पे बैटते हैं ऐसे लोग कहते हैं कि मैं एक फलाना जाती का अदमी हूँ इसलिए मुझे इंसल्ट कर रहे हैं समिदान के पद पे बैटे हो और तुम रोते हो अरे समिदान चलाओ लाकों लोग कुर्बानी करके आदादी दिला है और आप लोग आपके घर में कोई एक चुबा भी नहीं गया अरे कितने डराते हो जो मौदी जी शाह इनोंने इनोंने डिमोकरसी को खतम करने का एक बीड़ा उठाया है देश के समिदान को खतम करने का इनोंने बेड़ा उठाया है दलीतों को मजदूरों को किसानों को महिलाओं को कुचलने का काम इनोंने किया है और अभी भी कर रहे हैं इस डेश के डिमोकरसी को खतम करने के लिए ही 146 MPs को इनोंने बाहर निकाला कोई कुछ नहीं बोला हमारे राम गोपाल यादो जी यहां नहीं है उन्हों बहुत दूर बैटे थे ऐसे कहीं जो 147 MPs में दूर दूर बैटे थे मूँ भी नहीं खोले थे बोलने का बात उनको समय भी नहीं मिला लेकिन उसको सस्पेंट किया गया सस्पेंट करने के बाद हमने बाहर सभी मिलके गांधी स्टाचू के पास सत्यागरा किया दर्ना किया तब जो हमारे सदन में सरकार के तरफ से ये आता है मुझे बहुत दक्का लगा कि एक समिदान के उच्पत पे बैटते हैं ऐसे लोग कहिते हैं कि मैं एक फलाना जाती का अदमी हूँ इसलिए मुझे इंसल्ट कर रहे हैं अरे अगर आप देश के सुरक्षक करने का अधिकार लिये हैं समिदान के तहट आप चलने का वाइदा किये हैं तो आप जातपात की बात अंदर करते हो और जातपात पे चलने की बात करते हो अगर आपकी हालत यही है तो मेरे जैसे दलीत की हालत क्या होगी मैं जब उठता था सदन में उठता था बात करने के लिए आपके तरस आवाज उठाने के लिए तो उस वक्त उस वक्त कभी मुझे मोखा नहीं मिलता था जब कभी भी देश में जब महिलाओं के उपर रेप होती है जब कभी दलीतों के उपर दलीतों को कुछला जाता है किसानों को मारा जाता है मस्दूरों को मारा जाता है और समिदान के धज्जे उड़ाए जाते हैं उस वक्त हम खड़ा होके जब नोटिस देते हैं नोटिस पढ़ने को भी हमको वो हमको पर्मिशन नहीं दिये तो मैं यह क्या कहूं कि यह बीजेपी के लोग बीजेपी की सरकार एक दलीत को बोलने नहीं देगा ऐसा मैं कहूं अरे यह तुम समिधान के पज़ पे बैटे हो और तुम रोते हो अरे समिधान चलो समिधान के तहट डिमाकरसी के तहट सब को बात करने का हक है और वो आजादी आप छीन नहीं लए सकते हैं वो आजादी हमको मिली है जवरलाल मेरू से वो आजादी हमको मिली है मात्मा गांदी से वो आजादी हमको मिली है डक्टर हम्बेडकर से प्रुबानी करके आदादी दिला है और आप लोग आपके घर में कोई एक चुवा भी नहीं गया आदादी दिलाने के लिए है गया और वो हमको कहते हैं देश को यह बर्बाद कर रहे हैं अपोजिशन के लोग देश को यह लोग यहाँ पर डिमाकिसी नहीं चलने देते यह क को बाहर निकाले अप सभी MLS को सबी MPs को आपने बाहर निकाला और सभी कानून अपने पास कर लिया तीन क्रिमनल कानून ऐसे है आगे आले वाले दिन में वो सारे सिटिजन्स को सताइंगे अच्छे कानून को हम स्वागत करते हैं किसानों के लिए भी आईसाई किया मजदूरों के लिए भी आईसे ही कानून लाए तो इसलिए भाईयों हमको लड़ना है आज मोदी जी हरे कुदवार है हमारे कारिकरताओं को जहां कहीं एलेक्शन आता है उनको ED का डर, CBI का डर, income tax का डर, अरे कितने डराते हो अरे ये opposition party, congress ये डरने वाली नहीं है जुकने वाली नहीं है अगर आप कितनी भी कोशिश करो मोदी साथ आप कितनी भी कोशिश करो हमको मिट्टी में दबाने की हम बींज है बार बार उटने की आदत है हमको हम तो तुम दबारे की कोशिश करते हो तो हम उड़ते हैं और देश को बचाने के लिए समिदान को बचाने के लिए लोगतंत्र को बचाने के लिए हम सब एक होकर लड़ रहे हैं मुझे खुशी है कि सारे अपोजिशन के नेता सारे अपोजिशन के नेता एक हो गए हैं अब जब सब लोग एक होते हैं तब अकेला मोदी कुछ नहीं कर सकता नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखके रहिए योस 24